कि कैसे पता लगाए कि हमारे घर के ऊपर किसी ने नकारात्मक क्रिया करवाई है, या हरियाणवी में कहें कि किसी ने कुछ करा रखा है हमारे घर के ऊपर, इसका हम कैसे पता लगा सकते हैं? कि क्या किसी देवता के नाम पर बलि देना, उसके नाम पर किसी जानवर को मार के खा जाना कहाँ तक सही है?
हाँ।
नमस्कार जी सभी दर्शकों को, स्वागत है आपका Bhagtawal Ki Duniya चैनल पर। राहुल भगत जी महाराज आज दोबारा से जुड़ चुके हैं और आज हम इनसे कुछ सवालों के जवाबों की जानकारी मांगेंगे। सबसे पहले तो भगत जी राम राम।
राम राम जी।
कैसे हो भगत जी आप?
हाँ एकदम बढ़िया, आप बताइए।
बहुत बढ़िया, बहुत दिनों में आज आपसे मुखातिब हुए भगत जी।
<laughs>
दर्शकों को तो आपकी ऐसी वीडियो का इंतज़ार रहता है जिसमें उनको आपकी ज्ञान भरी बातें सुनने को मिले। तो भगत जी आज आज भी कुछ ऐसी भगताओं के पहलुओं को मैं उठाऊंगा और उन पे चर्चा करूंगा।
जरूर।
तो सबसे पहले मेरा सवाल भगत जी आपसे ये है कि यदि कोई व्यक्ति किसी देवता की आराधना कर रहा है, पूजा कर रहा है, तो क्या वह मांस और मदिरा का सेवन कर सकता है, यानी शराब पी सकता है?
हम्म। हम्म। देखो, पहली बात तो ये है कि जब आप किसी की आराधना कर रहे हो, किसी की सेवा कर रहे हो, तो ये चीज़ ना ही करो तो अच्छा है, क्योंकि ये हमारा स्वाद है। हम अपने स्वाद के कारण पीते हैं और खाते हैं, ना कि जिसकी हम सेवा कर रहे हैं वो हमें बोल रहा है और हम जिसकी आराधना कर रहे हैं वो हमें बोल रहा है।
हम्म।
पर फिर भी अगर जैसे कि बहुत से लोगों की आदत हो जाती है, बहुत से लोग मेरे पास भी आते हैं, मैं किसी को कुछ बताता हूँ और मैं इन चीज़ों के लिए मना करता हूँ कि आपको इन चीज़ों का सेवन नहीं करना है, तो वो मुझे ये बोलते हैं कि उनके घर में कोई भी, कोई भी एक इंसान ऐसा होता है कि
हम्म। लत है उसे,
उसे लत है इन चीज़ों की और वो मतलब नहीं सुधर सकता। तो आप कोशिश ये करो कि आप किसी भी भगत से, गुरु से, जिसने आपको ये आराधना बताई है या ये सेवा बताई है, आप उनसे जाके मिलो और उनको ये चीज़ स्पष्ट करके बताओ कि हमारे घर में एक ऐसा व्यक्ति है जो कि सुधरेगा नहीं, वो इन चीज़ों से बाज नहीं आएगा, उसकी लत है।
हम्म। हम्म। हाँ। जी हाँ।
तो या तो वो आपको कोई ना कोई सरल रास्ता बताएगा या कुछ और बताएगा, या फिर आप सबसे अच्छा जो रास्ता है, जो मेरा नज़रिया कहता है कि खाना और पीना पूरी ज़िंदगी का है, आराधना करने का, सेवा करने का मौका और टाइम कभी-कभी आता है, तो उस दौरान अगर आप इन चीज़ों का सेवन ना करो तो ज़्यादा अच्छा है।
हम्म। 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 इसी के साथ भगत जी मेरा आपसे अगला सवाल बड़ा ही गंभीर है और आज के समय में तो अधिकतर ऐसा हो भी रहा है कि कैसे पता लगाए कि हमारे घर के ऊपर किसी ने नकारात्मक क्रिया करवाई है, या हरियाणवी में कहें कि किसी ने कुछ करा रखा है हमारे घर के ऊपर, इसका हम कैसे पता लगा सकते हैं?
पारस, इसका तो तरीका सिर्फ एक लिखड़ागा कि आपके घर में किसी ने भी कुछ भी करवा रखा है तो आपको उस चीज़ का पता खुद से भी चलेगा, उसके आपको लक्षण पता लगने लग जाएंगे।
हम्म।
जैसे कि घर में कलेश रहना, घर में मन ना लगना, छोटी छोटी बातों पे चिढ़ जाना।
हम्म। हम्म।
कोई ठीक इंसान है, घर में कोई भी व्यक्ति है ठीक है एकदम, और वो अचानक से बीमार हो जाना।
जी।
सबसे बड़ी बात एक और होती है कि किसी का काम रोजगार ना चलना। तो ये सब आपको सिम्टम मिलेंगे, ये सब आपको लक्षण मिलेंगे, उससे आप अंदाजा लगा सकते हो कि कुछ ना कुछ तो है, घर में किसी ने कुछ ना कुछ तो कराया है। तो आप किसी भी भगत से मिलो और आप उनको ये चीज़ बताओ तो वो आपको स्पष्ट करके समझा देंगे और बता देंगे कि आपके घर में क्या कराया है और किस चीज़ का कराया है। तो फिर जैसा किसी ने कराया है वैसा ही उसका उपाय है,
तो शुरुआत में हमें संकेत मिलने लगते हैं।
संकेत मिलने लगते हैं।
इसी के साथ मैं आपसे एक और गंभीर सवाल करने जा रहा हूँ।
हाँ जरूर।
इसे शायद कई दर्शक हमारे जो पढ़े लिखे हैं वो भी सोचते होंगे, जो नहीं पढ़े लिखे उनके मन में भी आता होगा कि क्या किसी देवता के नाम पर बलि देना, उसके नाम पर किसी जानवर को मार के खा जाना कहाँ तक सही है?
हाँ। देखो, ये बात देखी जाए तो कहीं से भी सही नहीं है
हम्म।
कि हम किसी की हत्या करके अपना भला कर रहे हैं, और ये हम जानबूझ के नहीं करते और ना ही कर रहे।
हम्म। हम्म।
हमारे जो पूर्वज थे उन्हों की चलाई प्रथा है, उस प्रथा पे हम खड़े हैं और उसको निभा रहे हैं, और कोई भी बात नहीं है।
हम्म।
अगर किसी समय पे जब कभी बाबा साहेब ने ये कहा था कि सब के सब बौद्ध धर्म में आ जाओ, एक समान हो जाएंगे, ना हत्या होती ना पाप होता ना और कुछ होता, तो उस समय पे किसी ने ये चीज़ नहीं सोची, ना उनके साथ खड़ा हुआ। दूसरी बात पारस, जैसे कि आपको पता होगा और हमारे बहुत से दर्शकों को पता होगा और गए भी होंगे कलकत्ता महाकाली के दरबार में, तो वहाँ पे क्या है कि वहाँ पे बकरे की बलि दी जाती है,
जी हाँ। जी हाँ, बकरे की बलि दी जाती है।
और उस बलि में खुद जो ब्राह्मण लोग हैं, जो पंडित लोग हैं, जो उधर पूजा पाठ करवाते हैं, वो उस क्रिया में साथ खड़े होकर उस क्रिया को करवाते हैं, संपूर्ण करवाते हैं, पूजा पाठ करवाते हैं।
हम्म।
तो एक चीज़ मैं और पूछना चाहूँगा कि काली जो माई है वो सनातन धर्म से है या किसी राक्षसी धर्म से है? माँ तो माँ है, माँ को जो भी भोग दे दोगे वो मंजूर करेगी।
हाँ।
पर ये जो हमारे जो पूर्वज थे उन्हों की लगाई रीत है, उनकी लगाई लाग है जो कि हम निभा रहे हैं, और कोई बात नहीं है। वरना माँ तो माँ है, माँ का कोई धर्म थोड़ा है, माँ सब के लिए एक समान है। तो यही बात है पारस। अब जैसे कि पुराने काल में, पुराने टाइम पे जो हमारे पूर्वज थे, बड़े थे, उनके किसी के भी कुछ भी दिक्कत हुई, परेशानी हुई, किसी के पास चले गए झाड़ फूक कराने, उसने बोल दिया कि भाई ये बलि लगेगी, आपका बच्चा ठीक हो जाएगा।
हम्म। हम्म।
तो उन्होंने अपने बच्चे के सुख के कारण वो बलि दे दी।
हम्म।
बच्चा चाहे अपने कर्म से, अपनी किस्मत से ठीक हुआ हो, पर नाम क्या आ गया कि बलि दी तो ठीक हो गया, बलि के कारण ठीक हो गया।
हम्म। ठीक हो गया, बलि के कारण ठीक हो।
तो फिर वो रीत बनती चली गई। तो फिर क्या हुआ कि साल में, दो साल में खुशी में बलि देने लगे, उत्सव मना के बलि देने लगे, जिसमें ढोल नगाड़े ये सब बजने लगे और ये सब प्रसन्न करने के साज हो गए कि भाई देवी देवता इन चीज़ों से प्रसन्न होते हैं, तो ढोल नगाड़ों के साथ उनको प्रसन्न करने लगे, फिर बलि देने लगे।
हम्म। हम्म। देवी देवता।
और पुराने काल में तो यहाँ तक बहुत से लोगों ने सुना होगा कि इंसानों तक की बलि दी है। तो उनका बच्चा ठीक हो गया तो और कोई प्रॉब्लम हुई, परेशानी हुई, तो वो उनके पास दोबारा गए, उन्होंने फिर से बोला कि बलि लगेगी, बलि दो, ठीक हो जाओगे। इस तरीके से ये प्रथा चलती आ रही है और कोई भी बात नहीं है। और ये प्रथा पूर्वजों की लगाई होड़ है और ये प्रथा हम निभा रहे हैं और ये प्रथा ना चाहते हुए भी ऐसे ही चलानी पड़ेगी।
हम्म। भगत जी, जो आपने अभी थोड़ी सी हमारी पूर्वजों की बातें बताई और भी बातें बताई, तो मैंने ये सुना है कि कुछ शायद दर्शकों ने भी सुना होगा कि जो हमारा वाल्मीकि समाज है वह हिंदू धर्म या सनातन धर्म से अलग है।
हम्म। हम्म।
यह बात कहाँ तक ठीक है और आपका इस बारे में क्या विचार है?
हम्म। देखो, मेरा इस बारे में तो इतना विचार है कि सभी तो सनातन धर्म के और सभी हिंदू हैं। पारस सुना होगा आपने भी और बहुत से दर्शकों ने भी सुना होगा ये कि हमारे जो पूर्वज थे, जो काफी सदियों पहले थे, बंदर थे
हम्म। हम्म। जी हाँ, बंदर थे।
और धीरे धीरे विकसित हुए तो इंसान बन गए, मनुष्य बन गए।
हम्म।
तो जब सभी बंदर थे तो उनको पता था कि कौन किस जात का है, कौन सनातन धर्म से या कौन कौन से धर्म से, किसी को नहीं पता था।
जी हाँ, ये
तो जैसे जैसे मनुष्य बनते गए तो सबने अपने अपने हिसाब से अपना अपना धर्म बना लिया कि मैं इस धर्म से हूं, मैं उस धर्म से हूं, मैं इस धर्म से हूं। तो ये जो आप बोल रहे हो कि भाई सनातन धर्म और हिंदू धर्म, हिंदू धर्म की तो बात ऐसी है कि हम हिंदू धर्म के नहीं हैं, ना हम सनातन धर्म के हैं, हम हैं भील।
हम्म। भील, भील माने?
भील, भील माने आदिवासी। हमारे जो पूर्वज थे हम आदिवासी थे और महाभारत काल में एकलव्य का वर्णन किया गया है।
जी हाँ।
एकलव्य जो था हमारे पूर्वज थे।
हम्म।
वहां भी आपने देखा होगा गुरु द्रोणाचार्य ने उनका अंगूठा मांग लिया भेंट में।
हम्म।
कहां तक सही था ये?
तो मतलब आप इस बात पे ये कहना चाह रहे हैं कि जो गुरु द्रोणा ने एकलव्य को शिक्षित करने से मना किया था, तो क्या वो एक जातिवाद का हिस्सा था?
हम्म। वो जातिवाद का हिस्सा था,
जो उनका अंगूठा मांगा गया था वो भी जातिवाद का।
वो भी जातिवाद का हिस्सा था। एकलव्य जो था बहुत बड़ा धनुर्धर और एक बहुत बड़ा वीर था, जो कि बिना गुरु से मिले और शिक्षित हो गया।
हम्म।
जिस गुरु से मिला भी नहीं उससे शिक्षा ले ली, तो एक बहुत बड़ा वीर था। तो जातिवाद तो जो है वो पहले से चलता आ रहा है। और सबसे बड़ी बात यह है कि हम हिंदू हैं और हिंदू नहीं भी हैं, क्योंकि हमें सदा पीछे रखा है, हमें हमेशा पीछे रखा है, हमें कभी उभरने का मौका नहीं दिया, हमें कभी ऊपर आने का मौका नहीं दिया।
पीछे रखा गया,
और ये बात मैं कहूँगा कि धरती पे जो भी है सभी हिंदू हैं, सभी हिंदू धर्म के हैं, कोई अलग नहीं है। पर जो हम सही मायने में और सच जो है हमारा, हम भील हैं,
यानी आदिवासी।
यानी आदिवासी।
जी अभी हम जो समाज धर्म की बातें कर रहे हैं, इसके अलावा भी एक बात और है जो हमारे दर्शक अक्सर कमेंट में हमें कहते रहते हैं कि आप बहुत अंधविश्वास फैला रहे हैं, आप पैसा ऐंठते हैं भगताई के माध्यम से लोगों से, तो आप इस बारे में लोगों को क्या जवाब देना चाहेंगे?
हम्म। देखो सुनो मेरी बात, पहली बात तो ये है, मैं अंधविश्वास फैला रहा हूँ ये बहुत से लोग सोचते होंगे, और मैं आपको गलत नहीं कहूँगा, अपना अपना नज़रिया, अपनी अपनी सोच है, कोई क्या सोचता है, कोई क्या सोचता है।
हम्म। हम्म।
अगर आप ये चीज़ सोचते हो कि मैं अंधविश्वास फैला रहा हूँ, तो आप उनके घरों में जाके पूछो जो पीड़ित है, जो परेशान है, जो दुखी हैं, आप उनको ये चीज़ जाके बोलो कि आप अंधविश्वास में घिरे हुए हो, अंधविश्वास से बाहर आ जाओ।
हम्म। हम्म।
और अगर आपको ये अंधविश्वास लगता है तो ये अंधविश्वास ही सही, अगर किसी का भला होता है तो मुझे ये अंधविश्वास ही पसंद है।
हम्म।
और रही बात पैसों की, पैसों की बात ऐसी हाथ जोड़ के आप सबसे ये विनती करूंगा कि मेरी जितनी भी वीडियो हैं, और पारस खास तौर से आप इस चीज़ का ध्यान रखियो, कोई भी एक इंसान ये कमेंट कर दे कि मैंने किसी से एक रुपया भी लिया हो, आप मेरे से दूर बैठे हो सब, मैं स्पष्ट नहीं कर सकता, कोई उस चीज़ का प्रमाण नहीं दे सकता आपको कि भाई मैं पैसे ऐंठता हूँ या नहीं ऐंठता हूँ।
हम्म। हम्म।
तो आप सबसे ये विनती करूँगा कि कोई भी जो मुझे जानता है और मुझे देख रहा है, प्लीज़ वो भी कमेंट कर दे।
हम्म।
और इस चीज़ के लिए ज़रूर बताए, जिन जिन के भी घर में गया हूँ, जो जो मुझे जानते हैं वो इस चीज़ के लिए ज़रूर बताए कि मैंने किससे कितने पैसे लिए हैं। तो अभी तो मैं सिर्फ यही बताऊंगा कि आप प्लीज़ कमेंट ज़रूर करें।
तो शायद दर्शकों आपको अपनी इस बात का जवाब मिल ही गया होगा। भगत जी, मैं आपको और दर्शकों को भी ये बात बताना चाह रहा हूँ कि आपके नाम पर कई लोग दुखिया लोगों को गुमराह कर रहे हैं।
हम्म।
उनको आपका गांव कोई कैथल में बता रहा है, कोई करनाल में बता रहा है, कोई मुरथल में बता रहा है।
अच्छा, अच्छा।
मतलब ये लगा लीजिए कि आपके नाम पर लोगों को गुमराह किया जा रहा है।
देखो सुनो, पहले तो हाथ जोड़ के सबसे विनती ये है कि जब तक मैं खुद से आके कुछ ना कहूँ तो किसी की भी बात पे यकीन मत करो। आप परेशान हो मुझे पता है, मैं आपसे बात नहीं कर पा रहा हूँ, मेरी प्रॉब्लम है थोड़ी, मैं परेशान हूँ, मुझे समय नहीं मिल रहा है, उसके कारण मैं आप तक नहीं पहुँच पा रहा हूँ, मैं अपना नंबर नहीं दे पा रहा हूँ। तो कृपया करके किसी से भी मत पूछो कि मैं किधर रहता हूँ किधर नहीं रहता हूँ। सोनीपत ज़िले में मेरा गांव है पीथोपरा। और दूसरी बात, आपको जो भी गुमराह कर रहा है आप उसको ये बोलो कि भाई हमें आपकी सीख की कोई ज़रूरत नहीं है। और बाकी रही बात नंबर की, जैसे ही मुझे सब सही लगेगा और सब जब सही समय आएगा आपको नंबर मैं ज़रूर दूंगा। और बहुत से लोग ये भी सोचते होंगे कि वो सही समय कब आएगा, जब तक हमारे ही पता नहीं क्या हो जाएगा और ये हो जाएगा वो हो जाएगा। तो चिंता मत करो, वो समय जल्दी ही आने वाला है जो मैं आप सब तक पहुंचूंगा और आप सबकी जो भी परेशानी है उनको मैं सुनूंगा और उन समस्याओं को हल करने की मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करूंगा। तो कृपया करके हाथ जोड़ के तो यही विनती है कि किसी के भी बहकावे में ना आए और कहीं भी जाके मुझे ढूंढना मत, कहीं भी जाके मुझे खोजना मत कि मैं उस गांव में मिलूंगा या उस गांव में मिलूंगा।
तो चलिए भगत जी, इसी के साथ आज के सवाल और जवाबों के सिलसिले को यहीं रोकते हैं। सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद जो आपने अपना इतना कीमती समय हमें दिया। और दर्शकों, आपसे भी मैं एक बात कहना चाहूँगा कि माना कि भगत जी से आप मिल नहीं सकते, पर आप अपने सवाल कमेंट में लिखकर हमें भेज सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपके सवालों के जवाब मैं भगत जी से लेकर आप तक पहुंचाने का पूरा प्रयास करूं। इसी के साथ आज की इस वीडियो को हम यहीं समाप्त करते हैं और आपसे मैं एक विनती करूंगा, नकारात्मकता से बचे रहे और अपने घरों में स्वस्थ रहे। राम राम जी, जय गुरु गोरखनाथ। राम राम जी। भगतावल की ऐसी और भी वीडियो देखने के लिए आप Bhagtawal Ki Duniya चैनल पर जाएं और वहां जाकर आप ऐसी और भी वीडियो देखें। आप Bhagtawal Ki Duniya के इंस्टाग्राम चैनल पर भी जुड़ सकते हैं। Bhagtawal Ki Duniya की इंस्टाग्राम आईडी आपकी स्क्रीन पर शो हो रही है। Bhagtawal Ki Duniya यूट्यूब चैनल पर जुड़ने के लिए आप इस लाल बटन को दबाएं और इस घंटे के निशान पर क्लिक करें।